नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी में पाठ सात, har ki jit, जिसके लेखक है सुदर्शन। सुदर्शन का मूल नाम बद्रीनाथ शर्मा था। उनका जन्म पंजाब के सियालकोट में सन 1896 में हुआ और उनका निधन 1968 में हुआ। जब वे छठे दर्जे में थे तभी उन्होंने प्रथम कहानी लिखी थी। प्रेमचंद की तरह उन्होंने उर्दू में लेखन प्रारंभ किया, तत्पश्चात हिंदी में लिखने लगे। नाटक, कहानी तथा उपन्यास लिखकर हिंदी साहित्य को समृद्ध किया है उन्होंने। प्रस्तुत कहानी सुदर्शन जी द्वारा लिखित एक उपदेश प्रधान कथा है जो मानव भावनाओं पर आधारित है। बाबा भारती के अनोखे घोड़े की चर्चा डाकू खड़क सिंह के कानों तक पहुँचती है। वह धोखे से घोड़ा ले जाता है, परंतु बाबा भारती की एक बात उसे घोड़ा लौटाने पर मजबूर कर देती है। उसी बात ने उस डाकू का हृदय परिवर्तन कर दिया। इसी बात पर यह यहाँ प्रकाश डाला गया है। इस कहानी में विनम्रता, उदारता, पश्चाताप, दयाभाव, लोकहित की आकांक्षा आदि मूल्यों को समाविष्ट किया गया है। माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देखकर जो आनंद आता है, वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था। भगवत भजन से जो समय बचता, बाबा भारती वह घोड़े को अर्पण कर देते थे। भगवत भजन से जो समय बचता था वह घोड़े को अर्पण हो जाता, वह घोड़े को अर्पण कर देते थे। वह घोड़ा बहुत ही सुंदर और बलवान था। इसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में न था, यानी कि उनके जैसा घोड़ा, उस घोड़े जैसा घोड़ा पूरे इलाके में न था। बाबा भारती उसे सुल्तान कहकर पुकारते और अपने हाथ से उसे खरखरा करते, खरखरा यानी कि कंघी या ब्रश से घोड़े का शरीर साफ करते, खुद दाना खिलाते और घोड़े को देख देख कर प्रसन्न होते थे। उन्होंने रुपया, माल, असबाब, जमीन आदि अपना सब कुछ छोड़ दिया था। माल असबाब यानी कि वस्तु, सामान, पैसा, जमीन आदि सब कुछ छोड़ के वो गांव से निकल गए थे। यहाँ तक कि उन्हें नगर के जीवन से भी घृणा थी, नगर के जीवन से भी उसे नफरत थी। अब गांव के बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते और भगवत भगवान का भजन करते थे। मैं सुल्तान के बिना नहीं रह सकूंगा, उन्हें ऐसा लगने लगा था। वे उसकी चाल पर लट्टू थे, लट्टू यानी कि मुग्ध थे। कहते ऐसे चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो।
जब तक जब तक संध्या के समय सुल्तान पर चढ़कर आठ दस मील का चक्कर न लगा लेते तो उन्हें चैन न आता। चैन न आना यानी कि मानसिक शांति नहीं मिलती थी। जब तक वे आठ दस मील घोड़े पे बैठ के चक्कर न लगा ले तो उन्हें चैन नहीं आता था। खड़क सिंह उस इलाके का कुख्यात डाकू था। लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे। होते होते सुल्तान की कीर्ति उनके कानों तक भी पहुँची। कानों तक पहुँचना यानी कि सुनना, सुन, सुल्तान की जो कीर्ति थी उन्होंने सुनी। किसने? तो डाकू खड़क सिंह ने। उसका हृदय उसे देखने के लिए अधीर हो उठा। वह एक दिन दोपहर के समय बाबा भारती के पास पहुँचा और नमस्कार करके बैठ गया। बाबा भारती ने पूछा, खड़क सिंह क्या हाल है? तो खड़क सिंह ने उत्तर दिया, सिर झुकाकर उत्तर दिया, आपकी दया है, दया यानी कि आपकी करुणा है। कहो, इधर कैसे आ गए? बाबा भारती ने कहा। तो खड़क सिंह ने कहा, सुल्तान की चाह खींच लाई। सुल्तान की चाह यानी कि सुल्तान को देखने की इच्छा मुझे यहाँ तक खींच लाई। विचित्र जानवर है, देखोगे तो प्रसन्न हो जाओगे, बाबा भारती ने कहा। क्या कहा कि विचित्र जानवर है, उसे देखोगे तो प्रसन्न हो जाओगे। मैंने भी बड़ी प्रशंसा सुनी है, खड़क सिंह ने कहा। क्या कहा? मैंने भी उसकी बड़ी प्रशंसा, उसकी बड़ी तारीफ सुनी है। बाबा भारती कहते हैं कि उसकी चाल तुम्हारा मन मोह लेगी। उसकी जो चा, वो चलता है तो तुम्हारा ऐसे चलता है जैसे तुम, तुम्हारा मन है वो मोह लेगी। खड़क सिंह बताता है कि कहते हैं देखने में भी बड़ा सुंदर है। तो बाबा भारती कहते हैं क्या कहना, जो उसे एक बार देख लेता है उसके हृदय पर उसकी छवि यानी कि तस्वीर अंकित हो जाती है। खड़क सिंह ने कहा बहुत दिनों से अभिलाषा थी, यानी कि बहुत दिनों से अभिलाषा किसकी? तो घोड़े को देखने की अभिलाषा यानी कि इच्छा थी, तो आज उपस्थित हो सका हूँ। उपस्थित यानी कि हाजिर हो सका हूँ। बाबा भारती और खड़क सिंह अस्तंबल में पहुँचे। अस्तंबल यानी कि घुड़साल अश्वशाला में पहुँचे। तो बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से। कैसे दिखाया? घमंड से। और खड़क सिंह ने घोड़ा देखा आश्चर्य से। उसने सहस्त्र घोड़े देखे थे, परंतु ऐसा बांका घोड़ा, बांका यानी कि निराला अद्भुत घोड़ा उसकी आँखों से कभी न गुजरा था। आँखों से गुजरना यानी कि देखना, तो ऐसा घोड़ा उन्होंने कभी नहीं देखा था। सोचने लगा भाग्य की बात है, ऐसा घोड़ा खड़क सिंह के पास होना चाहिए था। क्या वो सोचा उन्होंने कि ऐसा घोड़ा खड़क सिंह के पास होना चाहिए था। इन साधु को ऐसी चीजों से क्या लाभ?
कुछ देर तक आश्चर्य से खड़ा रहा। इसके पश्चात उसने उसके हृदय में हलचल होने लगी। बालक उसी अधीरता से बोला, परंतु बाबा जी इसकी चाल न देखी तो क्या? बाबा जी भी मनुष्य ही थे। अपनी वस्तु की प्रशंसा दूसरे के मुख से सुनने के लिए उनका हृदय अधीर हो गया। घोड़े को खोलकर बाहर ले आए। गोया, घोड़ा वायु वेग में उड़ने लगा। घोड़े की चाल देखकर उसके हृदय पर सांप लौट गया। वह डाकू था और जो वस्तु उसे पसंद आ जाए, उस पर वह अपना अधिकार समझने लगता था। उसके पास बाहुबल था और आदमी थे। जाते जाते उसने कहा, बाबा जी, मैं यह घोड़ा आपके पास न रहने दूँगा। क्या कहा कि मैं यह घोड़ा आपके पास न रहने दूँगा। तो खड़क सिंह की उस बात से बाबा भारती डर गए। अब उन्हें रात को नींद न आती। क्यों? क्योंकि खड़क सिंह ने बोला था कि यह घोड़ा मैं आपके पास न रहने दूँगा। इसकी वजह से वह सारी रात अस्तबल की रखवाली में कटने लगी। बाबा भारती की सारी रात अस्तबल की रखवाली में कटने लगी। प्रतिक्षण बाबा भारती को खड़क सिंह का डर लगा रहता था, परंतु कई महीने बीत गए और वह न आया। यहाँ तक कि बाबा भारती कुछ असावधान हो गए, क्योंकि कई महीने बीत गए थे, लेकिन खड़क सिंह नहीं आया तो वो असावधान हो गए। संध्या का समय था। बाबा भारती सुल्तान की पीठ पर सवार होकर घूमने जा रहे थे। इस समय उनकी आँखों में चमक थी और उनके मुख पर भी प्रसन्नता। कभी घोड़े के शरीर को देखते, कभी उसके रंग को, और वह मन में फूले न समाते। फूला न समाना यानी कि बहुत प्रसन्न होना। घोड़े का शरीर देखकर, उसके रंग को देखकर बहुत प्रसन्न होते। सहसा एक और से आवाज आई। सहसा यानी कि एकाएक अचानक एक और से आवाज आई, ओ बाबा इस कंगले की सुनते जाना। क्या कहा कि ओ बाबा इस कंगले, कंगले यानी कि कंगाल व्यक्ति, कंगाल जो गरीब व्यक्ति है उनकी सुनते जाना। तो आवाज में करुणा थी, करुणा यानी कि दुख, दया थी। तो बाबा ने घोड़े को रोक लिया। देखा तो एक अपाहिज वृक्ष की छाया में पड़ा कराह रहा है। कराहना यानी कि मुँह से दर्द भरी आवाज निकाल रहा है। बाबा भारती बोले, क्यों, तुम्हें क्या कष्ट है? तो अपाहिज ने हाथ जोड़कर कहा, बाबा मैं दुखियारा हूँ, मुझ पर दया करो। रामवाला यहाँ से तीन मील है, मुझे वहीं जाना है, घोड़े पर चढ़ा लो, परमात्मा भला करेगा। बाबा भारती ने कहा, वहाँ तुम्हारा कौन है? तो उस अपाहिज ने कहा कि दुर्गा दत्त वैद का नाम सुना होगा, उनका सौतेला भाई हूँ।
ऐसा कहा तो बाबा भारती ने घोड़े से उतरकर अपाहिज को घोड़े पर बैठा लिया और स्वयं उसकी लगाम पकड़ कर धीरे धीरे चलने लगे। सहसा उन्हें एक झटका सा लगा और लगाम हाथ से छूट गई। तो उनके आश्चर्य का ठिकाना न रहा। जब उन्होंने देखा कि अपाहिज घोड़े की पीठ पर तन कर बैठा है, अपाहिज घोड़े की पीठ पर तन कर बैठा है और घोड़े को दौड़ाए लिए जा रहा है। उनके मुख से भय, विस्मय और निराशा से मिली हुई चीख निकल गई। वह अपाहिज डाकू खड़क सिंह था। बाबा भारती कुछ देर तक तो चुप रहे। इसके पश्चात कुछ निश्चय कर पूरे बल से चिल्लाकर बोले, जरा ठहर जाओ। खड़क सिंह ने आवाज सुनकर घोड़ा रोक लिया। उसकी गर्दन पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा खड़क सिंह ने कि बाबा जी, यह घोड़ा अब न दूंगा। तो बाबा ने कहा, मगर एक बात सुनते जाओ। खड़क सिंह ठहर गया। बाबा भारती ने निकट जाकर उसकी ओर ऐसी आंखों से दे, देखा जैसे बकरा कसाई की ओर देखता है। फिर कहा, यह घोड़ा तुम्हारा हो चुका, मैं तुमसे इसे वापस करने के लिए नहीं कहूँगा, परंतु खड़क सिंह केवल एक प्रार्थना करता हूँ, उसे अस्वीकार न करना, नहीं तो मेरा दिल टूट जाएगा। तो खड़क सिंह कहता है, बाबा जी आज्ञा कीजिए, मैं आपका दास हूँ, दास यानी कि सेवक हूँ, केवल यह घोड़ा न दूंगा। तो बाबा भारती कहते हैं, अब घोड़े का नाम न लो, मैं तुमसे इसके विषय में कुछ न कहूँगा। मेरी प्रार्थना केवल यह है कि इस घटना को किसी के सामने प्रकट न करना। जो ये घटना घटी तो मेरे ऐसे घोड़ा छीन के ले गया, ये बात किसी के सामने प्रकट न करना। तो खड़क सिंह का मुंह आश्चर्य आश्चर्य से खुला रह गया, यानी कि आश्चर्य से खुला रह जाना, यानी कि उन्हें बहुत आश्चर्य हुआ। उसका विचार था कि उसे घोड़े को लेकर यहाँ से भागना पड़ेगा, परंतु बाबा भारती ने स्वयं उससे कहा कि इस घटना को किसी के सामने प्रकट न करना, तो इससे क्या प्रयोजन यानी कि क्या हेतु सिद्ध हो सकता है। खड़क सिंह ने बहुत सोचा, बहुत सिर मारा, यानी कि बहुत सोच विचार किया, परंतु कुछ समझ न सका। हारकर उसने अपनी आंखें बाबा भारती के चेहरे पर गड़ा दी। गड़ा दी यानी कि आ, उसके उसे ध्यान से देखा और पूछा, बाबा जी इसमें आपको क्या डर है? तो सुनकर बाबा भारती ने उत्तर दिया, लोगों को अगर इस घटना का पता चल गया तो वे किसी गरीब का विश्वास न करेंगे। यह कहते कहते उन्होंने सुल्तान की ओर से इस तरह मुंह मोड़ लिया जिसे उनका कोई संबंध ही नहीं रहा हो।
और बाबा भारती वहाँ से चले गए। परंतु उनके शब्द खड़क सिंह के कानों में उसी प्रकार गूंज रहे थे। सोचता था कैसे उसे कैसे उसे ऊँचे विचार है, पवित्र भाव है, उन्हें इस घोड़े से प्रेम था। इसे देखकर उनका मुख फूल की नाई खिल जाता था। फूल की नाई खिलना यानी कि वह बाबा भारती इस घोड़े को देखते तो बहुत प्रसन्न हो जाते थे। कहते थे कि इसके बिना मैं न रख सकूँगा। इसकी रखवाली में वे कई रात सोए नहीं, भजन भक्ति न कर घोड़े की रखवाली करते रहे। परंतु आज उनके मुख पर दुख की रेखा यानी कि दुख का चिन्ह तक दिखाई न पड़ता था। उन्हें केवल यह ख्याल था कि कहीं लोग गरीबों पर विश्वास करना न छोड़ दे। ऐसा मनुष्य मनुष्य नहीं, देवता है। अब खड़क सिंह को इसका पश्चाताप होने लगा। तो खड़क सिंह ने रात्रि के अंधकार में बाबा भारती के मंदिर में वह पहुँच गया। चारों ओर सन्नाटा था। आकाश में तारे टिमटिमा रहे थे। थोड़ी दूर तक गाँव के कुत्ते, दूर पर गाँव के कुत्ते भौंक रहे थे। मंदिर के अंदर कोई शब्द सुनाई न देता था। खड़क सिंह सुल्तान की बाग पकड़े हुए था। बाग पकड़ा यानी कि लगाम पकड़े हुए था। वह धीरे धीरे अस्तबल के फाटक पर पहुँचा तो फाटक खुला पड़ा था। किसी समय वहाँ बाबा भारती स्वयं लाठी लेकर पहरा देते थे, परंतु आज उन्हें बाबा भारती को किसी चोरी, किसी डाकू का भय न था। खड़क सिंह ने आगे बढ़कर सुल्तान को उसके स्थान पर बाँध दिया और बाहर निकलकर सावधानी से फाटक बंद कर दिया। इस तरह उसकी आँखों में नेकी के आँसू, इस समय उसकी आँखों आँखों में, खड़क सिंह की आँखों में नेकी के आँसू थे। रात्रि का तीसरा पहर बीत चुका था। चौथा प्रहर आरंभ होने ते ही बाबा भारती ने अपनी कुटिया से बाहर निकल ठंडे जल से स्नान किया। चौथा प्रहर आरंभ होते ही बाबा भारती ने अपनी कुटिया यानी कि झोपड़ी से बाहर निकल ठंडे जल से स्नान किया। उसके पश्चात इस प्रकार जैसे कोई स्वप्न में चल रहा हो, उनके पाँव अस्तबल की ओर बढ़े, परंतु फाटक पर पहुंचकर उनको अपनी भूल प्रतीत हुई कि वह गलत स्थान पर जा रहे हैं। साथ ही घोर निराशा के पाँव को मन मन भर का बना दिया। वे वहीं रुक गए। तो इस तरफ़ घोड़े ने अपने स्वामी के पाँवों की चाप यानी कि आहट को पहचान लिया और ज़ोर से हिन हिनाया।
अब बाबा भारती आश्चर्य और प्रसन्नता से दौड़ते हुए अंदर घुसे और अपने प्यारे घोड़े के गले से लिपट कर, प्यारे घोड़े के गले से लिपट कर इस प्रकार रोने लगे, मानो कोई पिता बहुत दिन के बिछड़े हुए पुत्र से मिल रहा हो। बार बार उसकी पीठ पर हाथ फेरते बार बार उसके मुंह पर थपकियां करते। फिर वे संतोष से बोले, अब कोई गरीबों की सहायता से मुंह नहीं मोड़ेगा। बाबा भारती ने कहा कि अब कोई गरीबों की सहायता से मुंह नहीं मोड़ेगा। तो इस कहानी में लेखक कहना चाहते हैं कि बुरे से बुरे व्यक्ति में भी कुछ ना कुछ अच्छाई तो ज़रूर होती है। यह आदर्शवादी कहानी से यही बात सिद्ध होती है। एक डाकू एक साधु को धोखा देता है, परंतु उस साधु की सज्जनता देखकर उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है। अपने किए पर उसे सिर्फ पश्चाताप ही नहीं होता, बल्कि वह अपनी भूल का सुधार भी करता है। और इस तरह साधु हार कर भी जीत जाता है और डाकू की जीत हार में बदल जाती हमें दिखाई दे रही है।